सो हेलो मेरे भाई लोग welcome back to my YouTube channel RVS anime Hindi. आखिर ब्लैक बियर्ड को क्यों बोआ का डेविल फ्रूट चाहिए? अब यार देखो, जब ये बात पता नहीं था कि ब्लैक बियर्ड बोआ हैनकॉक के आइलैंड पे हमला करने गया है, उससे पहले बहुत सारे थ्योरीज बने हैं। मैंने बोला कि वो एंशिएंट वेपन के पीछे जाएगा या फिर हो सकता है वो डोफ्लामिंगो को छुड़ाने जाएगा। मैंने वीडियोस बनाई थी। सबसे पहले मैंने एंशिएंट वेपन पे बात कहा था, फिर डोफ्लामिंगो पे बात कहा, कोई बोल रहा था वो काइडो के डेविल फ्रूट के पीछे जाएगा, लेकिन इन सबको छोड़ करके भाई ओडा ने जिस हिसाब से ये किया ना, सभी के थ्योरीज को एक जगह इकट्ठा किया और माचिस मार के आग जला दिया। ब्लैक बियर्ड गया बोआ हैनकॉक के पीछे और उसको बोआ हैनकॉक का डेविल फ्रूट चाहिए, मेरो मेरो नो, इंग्लिश में बोले तो लव लव फ्रूट। पर एक बात ना सोचने वाली है, मैंने जब स्पॉइलर पे वीडियो बनाया था ना तब भी ये बात कहा था कि आखिर ब्लैक बियर्ड इस डेविल फ्रूट को लेकर के क्या करेगा, ना ही उसके क्रू में कोई ढंग का दिखने वाला कैरेक्टर है। एक लड़की है कैटरीना डेवॉन, वो भी कुछ खास नहीं दिखती है, और अगर ब्लैक बियर्ड भी खाएगा तो वो इसका क्या काम कर पाएगा। ये बात ना हर one piece फैंस के दिमाग में आता ही आता है और मेरे भी दिमाग में ऐसा आ रहा था। प्लस मैं एक टाइम के लिए ये सोच रहा था कि क्या यहाँ पर ऐसा हो सकता है कि ब्लैक बियर्ड को लगता है कि वो डेविल फ्रूट यूजर किसी को भी पत्थर बना सकता है और इसी वजह से वो उस डेविल फ्रूट को लेना चाहता हो। लेकिन ब्लैक बियर्ड कोई बेवकूफ इंसान नहीं है, वो बहुत बड़ा मास्टर माइंड है। प्लस उसको जितना डेविल फ्रूट के बारे में नॉलेज है उससे ऊपर सिर्फ शायद डॉक्टर वेगापंक को होगा, because black beard ने किस तरह से डार्क डार्क फ्रूट को हासिल किया, गोरा गोरा नोमी को हासिल किया, मुझे शायद बताने की जरूरत नहीं है। उसको डेविल फ्रूट का बहुत अच्छे से नॉलेज है, उसने पढ़ रखा है यार किताब में। तो यहाँ पर हाईली चांसेस ये भी निकल के आते हैं कि उसको बोआ हैनकॉक के डेविल फ्रूट के बारे में भी बहुत अच्छे से पता होगा, वो किस तरह से काम करता है। उसको मेरो मेरो नोमी के एक से एक राज पता होंगे, उस डेविल फ्रूट का असली पावर क्या है। अब मैंने ऐसा क्यों कहा, देखो हमें जहां तक पता है जो मेरो मेरो नोमी है लव लव फ्रूट, उसका अब तक का बेस्ट यूजर है बोआ हैनकॉक, because वो बहुत ज्यादा खूबसूरत है। उसको कोई भी देखता है उसके दिमाग में अगर लस्ट है, उसको लेकर के फीलिंग है, तो भाई ये उसको पत्थर में बदल सकती है। अब लूफी को नहीं बदल पाती because Luffy को उसकी खूबसूरती से कोई फर्क नहीं पड़ता, that's why Luffy उसके डेविल फ्रूट से इम्यून है। पर ब्लैक बियर्ड इसको लेके क्या करेगा? अब देखो इस तरह से ना हम लोग लूफी के डेविल फ्रूट को लेकर के भी काफी ज्यादा सोचते थे। याद ही होगा वानो आर्क से पहले हर कोई यही सोचता था लूफी का डेविल फ्रूट एक नॉर्मल पैरामीशिया डेविल फ्रूट है। फिर जब हुजहू ने बताया कि सैंक्स इसको चुरा करके लेके गया था हुजहू के चंगुल से और फिर ये लूफी के पास पहुंचा, तो उस वक्त हमें पता चला कि इस डेविल फ्रूट का कुछ ना कुछ खास है, इसके अंदर कुछ ना कुछ रेयर चीज है जो हमें छिपाया जा रहा है। फिर बाद में जब ये अवेकनिंग हुआ, फिर शायद मुझे बताने की जरूरत नहीं है ये क्या निकल के आया, सन गॉड नीका की पावर को लेकर के आया। अब देखो मेरा ये कहना नहीं है कि बोआ का डेविल फ्रूट भी ऐसा कुछ लेकर के आएगा, लेकिन यहाँ पर हो सकता है कि बोआ का डेविल फ्रूट जब अवेकन होगा तो ये कुछ और चीजों को लेकर के आए, कुछ अलग टाइप से पावर दिखाए, पर ये भी ज्यादा कुछ सेंस नहीं बनाता है। वो क्या पावर देगा इस बारे में कोई अंदाजा नहीं है। लेकिन मैं ना इंटरनेट में थोड़ा खोज रहा था, खंगाल रहा था, तो मेरे को जो है एक वेबसाइट पे एक थ्योरी मिला। अब उस थ्योरी को मैं थोड़ा शेयर करना चाहूंगा तुम सबसे। अब उस थ्योरी के हिसाब से वहां पर यह कहना है, ओडा ने एक बार एसबीएस में मेरो मेरो नोमी के बारे में बहुत अच्छे से बताया था, लेकिन मुझे जहां तक याद है, मतलब मैंने जितने भी एसबीएस अभी तक रीड किया, इंटरनेट में जितने भी एसबीएस है मैंने उन सभी को रीड मारा है, वहां पर कहीं पर भी ओडा ने बोआ हैनकॉक के डेविल फ्रूट के बारे में नहीं बताया है। हाँ, उन्होंने ये बताया है कि बोआ हैनकॉक को जब वो ड्रॉ कर रहे थे तो उनके दिमाग में यूनिवर्स की सबसे खूबसूरत फीमेल का चेहरा आ रहा था और उस हिसाब से उन्होंने इसको ड्रॉ किया है। ओडा के हिसाब से Boa Hancock one piece universe की सबसे खूबसूरत कैरेक्टर है, बट कहीं पर भी ओडा ने अब तक उसके डेविल फ्रूट के बारे में नहीं बताया है कि वो एक्चुअल में किस तरह से काम करता है। बट उस वेबसाइट के हिसाब से वहां पर पहले ही ये लिखा हुआ था कि ओडा ने इस डेविल फ्रूट के पावर को लेकर के ये बताया है कि इसका यूजर को लेकर के दुनिया भर के ज्यादातर लोग जो सोचते हैं ये उस बेसिस पे काम करता है। नहीं समझ में आया ना, बताता हूँ। अब जैसे देखो बोआ हैनकॉक को देखने के बाद कोई भी हो, मतलब चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, उसके दिमाग में क्या आता है? पहले तो वो ये देखता है कि वो बहुत ज्यादा खूबसूरत है, फिर उसके दिमाग में लस्ट पैदा होता है या फिर उसके दिमाग में फीलिंग्स आते हैं, और बोआ हैनकॉक क्या करती है, उन सबको वो पत्थर में बदल देती है। मतलब ये 99.9% लोग उसको देखने के बाद उनके दिमाग में बोआ को लेकर के फीलिंग जगती है और ये उस बेसिस पे काम करता है। तो इमेजिन करो अगर ये डेविल फ्रूट अकाइनो खा लेता है, अकाइनो को लव लव फ्रूट का पावर मिल जाता है, तो लव लव फ्रूट खाने के बाद अकाइनो को जब भी दुनिया भर के लोग अगर उसको देखेंगे तो उसकी हरकतों के वजह से लोगों को उसके देखने के बाद क्या दिमाग में आएगा? भाई ऑब्वियसली बात है, गुस्सा चढ़ेगा। तो उसी तरह से जो जो लोग अकाइनो को देखने के बाद गुस्सा होंगे उन सबको अकाइनो पत्थर में बदल पाएगा। वहीं पे अगर काइडो इस डेविल फ्रूट को खा ले तो काइडो को देखने के बाद ज्यादातर लोग क्या सब डरते हैं उससे, तो उन सबको वो पत्थर में बदल सकती है। अब यहाँ पर मुझे बिग मॉम का याद आ रहा था, लिलिन का। लिलिन भी किसी का सोल कैसे चुरा सकती है अगर कोई उससे डरता है? जिनबे का वो नहीं चुरा पाई थी because जिनबे उससे नहीं डरता था। उसी तरह से लूफी भी काम करता है। लूफी को बोआ हैनकॉक को लेकर के कोई फीलिंग नहीं है और इसी वजह से उसके ऊपर लव लव फ्रूट काम नहीं करता है। बट अगर हम इस तरीके से जाए, इस थ्योरी को जो है थोड़ा मान लेते हैं कि ऐसा काम करता है, तो अगर ब्लैक बियर्ड इस डेविल फ्रूट को खा ले तो भाई ब्लैक बियर्ड को अगर कोई भी बंदा देखेगा तो उसके दिमाग में ऐसा आ सकता है कि ये कितना बदसूरत है। तो हो सकता है कि जो जो लोग उसको देख करके ये सोचेंगे कि ये कितना ज्यादा बदसूरत है, उन सबको ये पत्थर में बदल सकेगा। अब देखो जैसे कि मैंने थ्योरी के स्टार्टिंग में ही बोला, ओडा ने किस एसबीएस में बोला है मेरे को सच में नहीं पता। मैंने अब तक जितने भी इंटरनेट में एसबीएस हैं उन सबको मैंने रीड किया और कहीं पर भी ऐसा कुछ लिखा हुआ नहीं है। बट एक टाइम के लिए हम लोग मान लेते हैं कि ये बस एक थ्योरी है और उस बेसिस पे मैं कह रहा हूँ। नेक्स्ट आते हैं, कुछ थ्योरीज ऐसे हैं जिसको लेकर के मेरे सब्सक्राइबर्स ने भी मतलब कमेंट में बोला, इंस्टाग्राम पे मैसेज करके बोला कि क्या ऐसा हो सकता है। जैसे बोआ हैनकॉक देखना कि किसी को भी अगर किक मारती है तो उसके ऊपर भी पत्थर वाला चढ़ जाता है, तो ऐसा हो सकता है कि ब्लैक बियर्ड उसका डेविल फ्रूट इसलिए चाहता होगा कि उसकी पावर से वो किसी को भी पकड़ के पत्थर में बदल दे। यार देखो एक बात बताओ, ब्लैक बियर्ड अगर किसी को भी टच करता है, कोई भी डेविल फ्रूट यूजर हो, ऐसे ही उसका डेविल फ्रूट काम नहीं कर पाता because of Yami Yami Nomi. तो यामी यामी नोमी जब ये काम कर रहा है तो फिर यहाँ पर बोआ का डेविल फ्रूट का जरूरत ही क्या है। साथ ही साथ अगर कोई बंदा कॉन्कर हाकी फ्लो करवाना जानता है, I mean conqueror haki coating करना जानता है, तो फिर इसका जरूरत ही नहीं पड़ेगा, because यहाँ पर तुम अपने सामने वाले ओपोनेंट को बिना टच किए तुम उसको डैमेज कर पाते हो। जैसा लूफी काइडो को कॉन्कर हाकी कोट करके मारा था, सैंक्स को भी ये पावर आता है, रैली को भी ये पावर आता है। ऐसे बहुत सारे कैरेक्टर्स हैं जिनको कॉन्कर हाकी को इस तरह से यूज करना आता है, मतलब रेयर कैरेक्टर्स हैं लेकिन हैं। खैर ये कुछ रीजंस हैं जिन्हें मैंने आज बताया और मैंने तीन रीजंस को बताया। पहला, हो सकता है इसका अवेकनिंग किसी खास तरह से काम करता होगा। सेकंड, इमोशन वाला बताया कि ज्यादातर लोग उसको देख के जो इमोशन फील करेंगे उन सबको वो पत्थर में बदल पाएगा। और थर्ड, ये पत्थर वाला सीन टच करके, पर ये वाला ज्यादा कुछ खास मेरे को नहीं लगा। अब तुम सबका क्या मानना मुझे कमेंट बॉक्स में राय देना मत भूलना। और हाँ, वीडियो पसंद आया यार लाइक मारो, चैनल पे नया आएगा उस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर देना, साथ ही साथ वीडियोस को शेयर करो यार, और मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना मत भूलना। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।